हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पल्लवी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ class 10th NCERT statistics chapter के अंदर मीडियन। मीडियन वाले जो क्वेश्चंस आते हैं फ्रेंड, आप सभी को पता है वो हॉरिजॉन्टली क्वेश्चंस दिए जाते हैं, जिसमें ये जो मार्क्स हैं, ये जो इंटरवल है आपको हॉरिजॉन्टली दिए जाते हैं और साथ में उसकी फ्रीक्वेंसी भी आपको हॉरिजॉन्टली दी जाती है। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज हम मीडियन के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और इसके लिए सबसे पहले आपको देख लेना चाहिए ये फॉर्मूला, ताकि आपको पूरी पिक्चर क्लियर हो जाए कि मीडियन के फॉर्मूला में हमें क्या-क्या चाहिए। सबसे पहले L plus N by two minus C upon F into H. ये मीडियन के नाम से आपके दिमाग में एक बार बैठ जाना चाहिए, ताकि जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करें तो हमें पता रहे कि हमें कौन-कौन से डेटा की ज़रूरत है। ओके, तो ये फॉर्मूला है मीडियन का, इसे आप अच्छे से याद कर लें। फिर हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहले दी हुई टेबल को हमें वर्टिकली लिख लेना है। ओके, और इस फॉर्मूला के अंदर जो सी है ये रिप्रेजेंट कर रहा है कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी को, तो हमें यहाँ पर क्या निकालनी पड़ेगी, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो देखिए कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं। सबसे पहले जो फ्रीक्वेंसी दी गई है उसे ही हम लिख देंगे 4। नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी है 28, तो इस कॉलम में हमें क्या लिखना पड़ेगा, 28 दिस, और ये 4 ऊपर वाला ये भी ऐड हो जाएगा, तो 28 प्लस 4 32। नेक्स्ट हमारी फ्रीक्वेंसी है 42, तो हम देखेंगे कि 42 में हमें क्या ऐड करना है, जो हमारी लास्ट फ्रीक्वेंसी का सम आया है that is 32। 32 plus 42 it is 74। Now हमारी नेक्स्ट जो फ्रीक्वेंसी है दैट इज़ 20, तो 20 को हमें किसके साथ ऐड कर देना है, जो हमारा लास्ट सम आया है उसके साथ ऐड कर देना है, दैट विल बी 94। 94 के साथ हमें क्या ऐड कर देना है, 6। 6 के साथ हमारा लास्ट जो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी का सम है दैट इज़ 94। 94 प्लस 6 इज़ 100। ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जब भी हम कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी के एंड तक पहुंचेंगे तो इसका जो आंसर आएगा the same will be the sum of the frequency. Obvious है, यहाँ फ्रीक्वेंसी का सम 100 आया और यहाँ भी तो हम वही काम कर रहे हैं, वन बाई वन इन सभी को ऐड कर रहे हैं, तो यहाँ भी क्या आंसर आना चाहिए, इन सभी का सम दैट इज़ 100। देखिए यहाँ भी 100 आ चुका है, इसका मतलब हम सही चल रहे हैं। आगे बात करते हैं, सबसे पहले इस फॉर्मूला में हमें किस किस की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हमने एन निकाला दैट इज़ 100, तो देखिए यहाँ हमें क्या पुट करना है, एन बाई टू, तो हमने एन बाई टू की वैल्यू भी निकालनी, that is 100 upon two that is 50। Now cumulative frequency just above 50, देखिए ये हमने क्यों निकाला 50, ताकि हम एक इंटरवल सेलेक्ट कर सके जहाँ से हम हमारा एफ, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, एच और हमारा इंटरवल सेलेक्ट करेंगे कि हमारे मीडियन की क्लास कौन सी होगी। ये सेलेक्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एन बाई टू करना पड़ेगा। एन बाई टू करने पर हमारा आंसर आया 50। अब हमें ये देखना है कि कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी जो कि इस 50 से जस्ट अबव है दैट इज़ 74। आ जाइए यहाँ पर, ये रहा 74, यानी कि आपको अब ये वाला इंटरवल पूरा की पूरा सेलेक्ट करना है जहाँ पर ट्वेंटी से थर्टी आपका इंटरवल हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी आपकी फोर्टी टू हो जाएगी और कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हमेशा जो इंटरवल हमने सेलेक्ट किया।